कुरोना मामारी के समय से आज तक नहीं बना समसान के लिए रास्ता गाउवासी जलमगन समसान में सब ले जाने पर हुए मजबूर अजकारियों ने किया कई बार गाउव का दोरा कई बार कीजा चुकी है नोईडा प्राधिकर से अपील लेकिन मिला है तो सिर्फ आश्वासन क्या कुछ कहना इस विशाय में रोजा जलालपूर गाउव निवासी एडवोकेट रविंदर भाटी का आईए पूरा वरतान थमा पोस्त सुनाते हैं अधिकर लेकिन मिला है अधिकर लेकिन मिलाव निवासी एडवोकेट रविंदर भाटी गाउव जलालपूर से जब करोना काल हुआ था तो गाउव में बहुत सारी जो साथी करोना काल में काल में समागे थे और उनकी डेथ हुई थी एक वहीने में 26-27 से जादा लोगों की हमारे गाउन जलालपूर से अन्य गाउं में यह इस्तिती थी तो उस समय जो हमारे समसान गाट का रस्ता है वो बहुत खराब था और वहां तक जाए तो हमने ग्रेटर नोड़ा के अधिकारी आए उन्होंने दोरा किया लेकिन एक भी रुपिया गाउन जलालपूर में समस में जिनके लिए दो दो सो तीन तीन सो करोड ग्रामीन विकास बजट होता था आज इन्होंने गाउं का बजट खतम कर दिया है यह केवल मुनाफ़े कमाने के लिए प्राधी करना है इस आपके माद्यम से हम मानने मुख्यमंत्री जी जो 22 तारिक को गोतम बुद्नगर में उनको अगवत कराना चाहते हैं कि इसे अधिकारियों पर जो केवल ऑफिस में बैठकर गाउं की समस्चाओं का अंदेखा करते हैं उनको कारवाई की जाए और जो हमारे गाउं का समसान का रस्ता है क्योंकि आज एक हमारे गाउं में डेथ हुई और उसमें पानी में से नि की जाए और ऑथर्टी के अधिकारी इसका जवाब दें कि समसान घाट का रास्ता कब बनेगा या उसके लिए भी कोई आंदोलन करना पड़ेगा